दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त संतोष कुमार साहू, छत्तीसगढ़ दिल्ली राजरा से TEAM BEACON FIRE के इस मंच पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और साथ ही अपनी पूरी कोर टीम का मैं स्वागत करता हूं। और आज जैसा आप सभी जानते हैं, आज हम बात करेंगे why ONPASSIVE पे कि क्यों हमें ONPASSIVE करना चाहिए और क्यों ONPASSIVE ही करना चाहिए। इसका जवाब आज हमें मिलेगा और सबसे ज़्यादा बेटर जवाब इसका अगर कोई दे सकता है दोस्तों तो हम खुद हैं, क्योंकि हमें जब तक हमारा वाई क्लियर नहीं होगा तब तक हमें ONPASSIVE समझ नहीं आ सकता। और ONPASSIVE क्यों नहीं करना चाहिए इसका भी जवाब आप अपने आप से पूछें। तो आइए आज के इस सेशन को हम आगे लेके चलते हैं और इस सेशन को आगे ले जाने के लिए मैं हम सबके बीच हमारे एक बहुत ही बेहतरीन शख्स को मैं आमंत्रित करता हूं जो ONPASSIVE को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, ONPASSIVE को जिन्होंने काफ़ी हद तक समझने का प्रयास करते हैं, समझाने का प्रयास करते हैं। तो मैं आप सबके बीच मिस्टर सुभाष नैन जी को आमंत्रित करता हूं कि सर आप आएँ और आज की सेशन को आगे लेके जाएं। Please welcome sir.
Thank you sir, thank you Santosh Kumar ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज जैसा कि TEAM BEACON FIRE के मंच पे जो हमारा टॉपिक है why ONPASSIVE, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और मैं उससे पहले सभी जो भी साथी आज TEAM BEACON FIRE के मंच पे उपस्थित है उनका सब, सभी का धन्यवाद करना चाहता हूं। और आज जो भी नए साथी आए हैं तो उनके लिए बहुत ही एक अच्छी जो डिस्कशन होगी, जो टॉपिक है हमारा why ONPASSIVE, वो उनको बिल्कुल क्लियर होगा, क्योंकि कुछ पॉइंट्स ऐसे रखे जाएंगे आज इस मंच पे जिनसे आप अपने आप को रिलेट करके आप अपना डिसीजन बिल्कुल आसानी से ले सकेंगे कि हमें वाई यानी ONPASSIVE ही क्यों करनी चाहिए। बाकी काम और भी बहुत ज़्यादा है मार्केट में, हम देखते हैं भाई ONPASSIVE हमारा भविष्य कैसे है, कैसे हम इससे अपने भविष्य को उज्जवल बना सकते हैं और हम कितने साथियों को इस अपॉर्चुनिटी का फायदा दे सकते हैं ताकि वो भी अपना इस अपॉर्चुनिटी से जो अपनी ONPASSIVE है उससे कितना फायदा उठा सकते हैं। तो आज जो भी हमारा ज़्यादा जो छोटी सी प्रेजेंटेशन होती है जो हरीश जी हर बार की तरह देंगे, लेकिन मैं सभी साथियों से एक रिक्वेस्ट और करता हूँ, जो भी साथी why ONPASSIVE के ऊपर अपना कोई भी स्पेशल पॉइंट्स है या कोई भी अपना व्यू देना चाहता है तो उस प्रेजेंटेशन के बाद आप अपना हैंड रेज करके अपना व्यू दे सकते हैं। और यदि वो उस तरीके से आप व्यू देंगे तो हो सकता है आप भी अपना योगदान दे पाए इसमें समझाने में why ONPASSIVE ही जो टॉपिक हमारा। तो आज ज़्यादा समय हम HARISH जी का ही लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि 20-25 मिनट की जो प्रेजेंटेशन है उसके बाद हम why ONPASSIVE के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो मैं welcome करता हूँ HARISH sir का। HARISH sir आप आइए मंच पे और आगे की जो भी प्रेजेंटेशन है वो प्रस्तुत कीजिए और सभी साथी आपका वेट कर रहे हैं सर, तो welcome है sir.
Thank you, thank you very much Nayan sir, बहुत बहुत धन्यवाद। Voice is clear sir?
Clear है सर, बिल्कुल क्लियर है।
Okay. TEAM BEACON FIRE के इस मंच पर आज उपस्थित सभी पार्टिसिपेंट्स और फाउंडर मेंबर्स का मैं आपका होस्ट और दोस्त HARISH SHARMA फ्रॉम बहादुरगढ़ दिल की गहराइयों से सभी का अभिनंदन, स्वागत और welcome करता हूं my dear friends. आज हम why ONPASSIVE डे के ऊपर हैं, सेशन में हैं कि हमें ONPASSIVE क्यों करना चाहिए। और मैं सभी, हो सकता है कोई नए, नए, नया साथी हमारे साथ आज इस मंच से जुड़ा हो तो हम स्पेशल उनका welcome करते हैं। साथियों, हम ONPASSIVE की प्रेजेंट, ONPASSIVE के वेबिनार में हैं और ONPASSIVE क्या है थोड़ा सा ब्रीफ हम करते हैं। ONPASSIVE एक यूएसए बेस्ड IT company है जो कि 2018 से एस्टेब्लिश है और क्रिएट हो रही है, यानी कि हम इस कंपनी को बनते हुए देख पा रहे हैं लगभग पिछले 3 साल से। और ये इस कंपनी का जो मोटिव है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एक बेहतर लाइफस्टाइल देना और इंटरनेट के ऊपर जो अनलिमिटेड, अनलिमिटेड वेल्थ है उसका एक प्रॉपर वे में डिस्ट्रीब्यूशन करना, क्योंकि इंटरनेट के ऊपर जो भी वेल्थ क्रिएट होती है साथियों वो, अ, हम सभी लोगों यानी कि एक एंड यूजर की वजह से होती है, लेकिन एंड यूजर को कुछ मिलता नहीं है। तो एक न्यू विचारधारा, एक नई सोच और नई विचारधारा से जन्म हुआ है ONPASSIVE का, जिसके सीईओ हैं मिस्टर एस मुफरा, जो 20-25 साल का अनुभव रखते हैं ऑनलाइन और एफिलिएट marketing का। एक न्यू टेक्नोलॉजी के साथ ONPASSIVE मार्केट में आ रही है जिसका नाम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अ, हम न्यू इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये हम सब के लिए न्यू है। अ, वैसे ये ऑफिशियली न्यू नहीं है, काफी पुरानी टेक्नोलॉजी है, काफी, अ, अलग-अलग लेवल पर इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन हम न्यू इसलिए कह रहे हैं कि एक आम आदमी के हाथ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी बेहतरीन टेक्नोलॉजी को यूज करने का रास्ता ONPASSIVE देने जा रही है। साथियों, ONPASSIVE एकदम, अ, डिफरेंट कॉन्सेप्ट के साथ मार्केट के अंदर उतरने जा रही है, जो कि एक आम आदमी को आज की डेट में, यानी कि हम अभी प्री लॉन्च पीरियड में है, 3 फेज में कंपनी लॉन्च होगी, प्री लॉन्च पीरियड चल रहा है, जल्दी ही सेमी लॉन्च होगा, then उसके बाद एग्जीक्यूटिव और वीआईपी लॉन्च या ग्लोबल लॉन्च हम कह सकते हैं।
तो अभी जो प्री लॉन्च पीरियड है उसमें एक अपॉर्चुनिटी के रूप में ONPASSIVE सभी के लिए है कि कोई भी व्यक्ति नाइन्टी सेवन डॉलर की एक नॉमिनल फ़ीस पे करके इसका फाउंडर मेंबर बन सकता है। फाउंडर मेंबर का मतलब होता है पार्टनर, को पार्टनर, यानी कि वो शुरुआती लोग जो किसी भी सिस्टम को जनरेट हुए होते हुए देखते हैं और उसके भागीदार बनते हैं, भविष्य में उसकी कामयाबी के गवाह भी बनेंगे ज़रूर। ये है एक ONPASSIVE का छोटा सा परिचय। और हम आज हमारा टॉपिक है why ONPASSIVE, और वाई पर हम थोड़ा बहुत ज्यादा ज़ोर देना चाहिए हम सभी को, डेफिनेटली हम देते भी हैं। और हम जो भी फाउंडर्स हैं हमें अपने आप से ये क्वेश्चन पूछने की आवश्यकता है क्या हमने ONPASSIVE को क्यों ज्वाइन किया। और ज्यादातर सभी लोगों का एक एक वाई तो ये हो सकता है कि भाई हम अपने जीवन में एक सुनिश्चितता चाहते थे, फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते थे, टाइम फ्रीडम चाहते थे। ये कुछ तरह के इस तरह के कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं कि हमने इसलिए वाई इसलिए ONPASSIVE को किया। और अगर आपका या हमारा या किसी का भी वाई क्लियर नहीं है तो वो पेनफुल हो सकता है। और अगर आपका वाई क्लियर होता है तो वो आपके पेन को खत्म कर देता है, यानी कि वो पैनिक होने वाली सिचुएशन को खत्म कर देता है, क्योंकि जितना मजबूत आपका वाई होता है उतनी ही मजबूत आपकी फ्यूचर प्लानिंग भी होती है, उतना ही मजबूत आपका विजन भी होता है। हम हम अपनी इस लाइफ में जहाँ तक भी आज पहुँचे हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण रहा है साथियों, कि हमने क्यों ये काम किया तो क्यों किया, हमने ऐसा किया तो क्यों किया, हमने ONPASSIVE किया तो क्यों किया। आज हम आज की हम इस प्रेजेंटेशन के अंदर कुछ कॉमन कुछ पॉइंट्स की की पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं जो सभी के लिए कॉमन हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले हमें वाई की इंपॉर्टेंस समझना पड़ेगी और वाई के साथ साथ एक साइंटिफिक नजरिया हमें रखने की आवश्यकता है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी का बिजनेस है। ये एक गेम चेंजर साबित होने जा रहा है साथियों, जो आने वाले समय में इस पूरी धरती पर जहाँ भी इंटरनेट यूज हो रहा है उन सभी लोगों के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म के रूप में ONPASSIVE आने जा रहा है। चलिए हम बात करते हैं कुछ की पॉइंट्स पर। <clears throat> परफेक्टली why ONPASSIVE, क्योंकि <clears throat> हम अपने जीवन में या अपने हम अपने पेरेंट्स को देखें या हम भी आज काफी उम्र में लगभग सारे तीस पैंतीस चालीस पैंतालीस पचास के रेंज के सभी, हम मैं ऐसा समझता हूं हम फाउंडर साथी हैं जो आज यहाँ उपस्थित हैं। हमने भी अपनी लाइफ में देखा है या हम अपने पेरेंट्स की लाइफ में देख सकते हैं कि एक परिवार को चलाने के लिए पूरी जिंदगी भर कार्य करने का जो तरीका है ये सदियों से चला आ रहा है। हम पूरा जीवन भर संघर्ष करते हैं और अपने भविष्य को वर्तमान से बेहतर बनाने का एक प्रयास करते हैं।
क्या हम ऐसा ही करते हैं? डेफिनेटली। हर एक आदमी चाहता है कि उस, उसका भविष्य, उसके बच्चों का, उसके परिवार का भविष्य वर्तमान से बेहतर कंडीशन के अंदर हो। ये एक सोच, एक विचारधारा सभी के अंदर कॉमन रूप से रहती है और उसी नजरिए से हम नए नए रास्ते, नए नए तरीके इनकम के जनरेट करने के बारे में सोचते हैं। बहुत सारे लोग हमारे जैसे लोग हैं, वो जो सर्विस के साथ साथ एक्स्ट्रा पार्ट टाइम के लिए कुछ ना कुछ कार्य करते हैं या करने का विचार रखते हैं, जो खुद कम समय में, कम इन्वेस्टमेंट में कुछ इनकम जनरेट करके दे। क्योंकि इसके पीछे भी रीजन यही है कि कुछ पैसा बेहतर आएगा, ज्यादा आएगा तो हम कुछ सपनों को पूरा कर पाएंगे और अपने बच्चों के सपनों को पूरा कर पाएंगे या अपने लिए एक बेहतर माहौल, एक बेहतर आर्थिक स्थिति में पहुंच पाएंगे। ये जो सोच होती है ये सभी में होनी चाहिए और डेफिनेटली होनी चाहिए, क्योंकि इस प्रकृति ने हमें जो कुछ भी दिया है दोस्तों, वो उसका एंजॉय करने का अधिकार भी सभी को लोग, सभी को है। हम गरीब पैदा जरूर हो, हो, हो सकते हैं, किसी भी परिवार में पैदा होना हमारे हाथ में नहीं है। हमारे कर्मों के हिसाब से परमात्मा हमें जिस भी परिवार में जन्म दे सकता है, किसी भी परिवार में गरीब घर में जरूर पैदा हो सकते हैं, लेकिन हम गरीब मरना और नहीं मर, गरीब ना रहना ये हमारे हाथ में है और इसके लिए हम लगातार प्रयास करते हैं। और इसी श्रृंखला में हम अपने 15, 20, 25 साल के कैरियर में हमारी जिंदगी में एक ONPASSIVE नाम का एक गजब का एक अजूबा, एक सिस्टम आया। तो क्यों वो सिस्टम सभी लोगों के लिए जरूरी है, क्यों सभी लोगों को ONPASSIVE समझना चाहिए, क्यों सभी लोगों को ONPASSIVE में एक फाउंडर मेंबर के रूप में आ जाना चाहिए। चलिए हम बात करते हैं कुछ की पॉइंट्स पर। सबसे पहला पॉइंट हमने जो देखा है वो है ONPASSIVE इसलिए सभी लोगों को कर लेना चाहिए my dear friends, because ये एक यूनिक ऑनलाइन बिजनेस मॉडल के रूप में उभर कर आ रहा है। बात आती है ऑनलाइन बिजनेस मॉडल, ऑनलाइन मतलब इंटरनेट से कनेक्टेड, यानी कि अगर हम आज की व्यवस्था को देखें, मार्केट के ट्रेंड को देखें और समझें, क्या सभी लोग ऑनलाइन की तरफ अग्रसर हो रहे हैं? क्वेश्चन मार्क है इसके पीछे। क्या ऐसा है? जवाब आपके पास है। क्या आपने ऐसा होते हुए देखा है? डेफिनेटली। और पिछले कोरोना काल के समय के अंदर हम, हमने ये देखा है, हमने ये महसूस किया है कि, कि ऑनलाइन बिजनेस मॉडल को ज्यादा से ज्यादा लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्वीकार कर रहे हैं, वो ऑनलाइन जाना चाहते हैं, क्योंकि ऑनलाइन बिजनेस के अंदर आपके कार्य करने की जो प्रणाली है वो बिल्कुल टोटली डिफरेंट है। वहां पर जो एक अपॉर्चुनिटी के रूप में जो कस्टमर अट्रैक्ट करना है उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई बाउंड्रीज नहीं है। यानी कि हर एक व्यक्ति ऑनलाइन बिजनेस की तरफ अग्रसर होना चाहता है।
और ऑन ONPASSIVE एक यूनिकनेस के साथ, यानी कि एक अनोखेपन के साथ, एक अद्भुत क्षमता के साथ इस मार्केट के अंदर आ रहा है, जो उन सभी लोगों के लिए एक अवसर के रूप में है, सफलता की एक चाबी के रूप में आ रहा है। जिन लोगों का वर्तमान में अपना कोई ऑनलाइन बिजनेस है, उन लोगों को एक सपोर्टिव सिस्टम देने जा रहा है। दूसरा, ये अनोखा इसलिए भी है, ये उन लोगों के लिए भी एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट या बेहतरीन तरीका साबित होने जा रहा है जिन लोगों के का अपना कोई ऑनलाइन बिजनेस नहीं है, यानी कि कोई जो दुकान कर रहे हैं या इंटरनेट से कनेक्ट नहीं कर रखा है अपने बिजनेस को, तो उन लोगों के लिए एक आसान स्टेप होने जा रहा है कि वो बिना कम पैसा लगाकर, क्योंकि ऑनलाइन बिजनेस के अंदर अगर आप बात करते हैं जाने की तो आपको डेफिनेटली लाखों रुपया लगाना पड़ता है, वेबसाइट क्रिएट करनी पड़ती है, उसको डिजाइन करवाना पड़ता है, web designing, hosting, domain name, फिर SEO, search engine optimization, then keyword research, ये बहुत सारे स्टेप को फॉलो करना पड़ता है जिस पर काफी पैसा खर्च हो, किया जाता है, तब जाकर कोई बिजनेस ऑनलाइन स्थापित होता है और ये लगातार करना पड़ता है कई महीनों तक। तो इसलिए इजी स्टेप किस लिए होने जा रहा है, कैसे होने जा रहा है, क्योंकि एक बहुत ही नॉमिनल फीस या कह सकते हैं आप चार्जेस के अंदर, सब्सक्रिप्शन चार्जेस के अंदर किसी भी व्यक्ति को एक आसानी से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के जरिए उसके बिजनेस को ऑनलाइन ले जाना, ले जाया जा सकता है। और ये अद्भुत इसलिए भी है my dear friends, क्योंकि ये उन सभी लोगों के लिए एक Readymade बिजनेस के रूप में दिया जाने वाला है जिन लोगों के पास अपना किसी भी तरह का कोई व्यापार नहीं है, ना तो ऑनलाइन ना ऑफलाइन, यानी कि कोई व्यापार नहीं है, कोई प्रोडक्ट नहीं है, उन लोगों के लिए भी ये ऑनलाइन बिजनेस मॉडल के रूप में उनके हाथ में आने जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी बड़ी बात हो सकती है, बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि ऑनलाइन बिजनेस या ONPASSIVE में हमें क्यों आ जाना चाहिए। It's a change in technology. यहां पर हमें इस बात को गहराई से समझने की आवश्यकता है दोस्तों, परिवर्तन, परिवर्तन और परिवर्तन, ये सदियों से होता आया है और आगे भी होता रहेगा। परिवर्तन को चाहे हम शुरुआत में स्वीकार करें या ना करें। जब इलेक्ट्रिसिटी के इजाद हुआ था बहुत लोगों ने स्वीकार नहीं किया था, लेकिन आज इसके बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। जब गैस पाइप ये सिलेंडर या एलपीजी गैस आया था तो लोगों ने स्वीकार नहीं किया था, लेकिन आज नहीं। जब रेलगाड़ी चली थी तो लोगों ने स्वीकार नहीं किया था, लोग उसमें बैठना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आज। जब कंप्यूटर आए थे लोगों ने स्वीकार नहीं किया था, लेकिन आज।
जब इंटरनेट आया और ये सारी चीजें आई तो लोगों ने शुरुआत में स्वीकार नहीं किया था, लेकिन आज ये हमारी जरूरत बन चुकी है। इसी श्रृंखला में जब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो टेक्नोलॉजी में परिवर्तन आता रहता है। पहले कुछ थी, फिर डेवलप होती है, डेवलप होती है, डेवलप होती है। नेचुरल सी बात है, प्रगति करना इंसान की फितरत है और वैज्ञानिकरण के इस युग के अंदर हम नई नई खोजों के बारे में देखते आ रहे हैं। और उसी खोज में एक बेहतरीन खोज निकल कर आई है जिसका नाम है artificial intelligence. My dear friend, artificial intelligence एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग को मनुष्य जैसी, यानी कि आपकी और हमारे जैसी बुद्धि समझ दे देती है। वो हमारी और आपकी तरह सोच समझकर निर्णय ले सकते हैं और कार्य कर सकते हैं आपके बिहाफ पर। यानी कि जो हम ऑनलाइन पर जाते हैं और जिन चीजों को हम यूज कर रहे हैं, अगर हम वर्तमान की बात करें तो हम मेल करते हैं, हम वीडियो यूट्यूब है या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, या हम प्रोफेशनली जिन भी सॉफ्टवेयर्स या टूल्स को यूज करते हैं, वो आज हम मैनुअली वर्क करते हैं सारा का सारा, और जो अनजान आदमी है वो उस पर कुछ भी नहीं कर पाता। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद ये टूल्स इतने स्मार्ट हो जाएंगे कि कोई अनजान से अनजान आदमी भी अगर उसको इंग्लिश भी पढ़नी आती है या क्लिक करना आता है तो वो क्लिक क्लिक करके अपनी जरूरत के हिसाब से सारी चीजों को मैनेज कर पाएगा, क्योंकि वो टूल्स उसके हेल्पिंग हैंड की तरह काम करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन हो रहा है। It's really a game changer my dear friends. OnPassive इसलिए भी हमें कर लेना चाहिए कि अगर आप समय के साथ बदलाव को स्वीकार करना चाहते हैं, अगर आप समय के साथ बढ़ोतरी चाहते हैं, अगर आप समय के साथ चलना चाहते हैं, तो ONPASSIVE आपका स्वागत करता है my dear friends. Next बात करें कि ONPASSIVE और किस लिए कर लेना चाहिए। ONPASSIVE is a solution my dear friends. OnPassive एक समाधान के रूप में आ रहा है। समाधान, समाधान है, जब बात होती है सॉल्यूशन की तो डेफिनेटली कोई ना कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। अब आप अपने मन से सोचें किसी भी प्रॉब्लम को, और अगर वो आप चैट में डालना चाहें तो चैट में भी डाल सकते हैं। आप कोई भी प्रॉब्लम सोचें, उसका सॉल्यूशन आपको ONPASSIVE में नजर आएगा। अगर हम आज, अगर हम क्योंकि ऑनलाइन की बात कर रहे हैं, टेक्निकली बात करें तो ऑनलाइन के अंदर जो भी चैलेंजेस आज हैं, सबसे बड़ा चैलेंज है कॉस्टिंग का। आज एक बहुत ज्यादा पैसा लगता है, एक आम आदमी तो अपने व्यापार को ऑनलाइन ले जाने के बारे में नहीं सोच पाता, क्योंकि उसके पास आ, है, वो सिस्ट कौन सपोर्टिव सिस्टम नहीं है, पैसा नहीं है, तो वो कैसे भी अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जाए।
यानी कि आज जब हम ऑनलाइन व्यापार की बात करते हैं तो कॉस्टिंग एक बहुत बड़ा चैलेंज है और उसका समाधान आ रहा है ONPASSIVE, क्योंकि वो कॉस्ट को बहुत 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 ज्यादा कम करने जा रहा है। अगर हम बात करें बेरोजगारी की, रोजगार नहीं है, पढ़े लिखे लोग घूम रहे हैं बेरोजगारी के लिए, फॉर्म पे फॉर्म पे फॉर्म भरते चले जा रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर के अंदर उनकी योग्यता की वैल्यू नहीं दी जा रही है, उनके लिए समाधान है ONPASSIVE. फाउंडर मेंबर बनिए, टेंशन फ्री हो जाइए। या आप किसी भी क्षेत्र की बात करें या किसी भी फील्ड की बात करें, ONPASSIVE एक समाधान के रूप में इस पूरी दुनिया को मिलने जा रहा है। आपके लिए एक ये एक अपॉर्चुनिटी इसलिए बेहतरीन हो सकती है कि आप इस समाधान का एक हिस्सा बन सकते हैं अगर आप ONPASSIVE में हैं। दूसरा एक बहुत बड़ा कारण है कि ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए my dear friends कि ये कोई एमएलएम कंपनी नहीं है। अगर हम पिछले कुछ दौर की बात करें तो एमएलएम कंपनियों से लोग घबरा रहे थे या डर डर जाते हैं या हेजिटेट होते हैं उसके अंदर इन्वॉल्वमेंट होने के। क्यों? कारण क्या? क्योंकि एमएलएम अच्छा सिस्टम है, बिना पैसे के कम पूंजी से आप अपने लिए एक व्यापार खड़ा कर सकते हैं। आपकी मेहनत के ऊपर, आपकी लगन के ऊपर, आपके डेडिकेशन के ऊपर निर्भर करता है कि आप उस बिजनेस के अंदर कितना ग्रो कर पाते हैं। लेकिन हर एक आदमी नहीं कर पाता because हर एक की क्वालिटी अलग-अलग है, हर एक आदमी हर एक जगह कामयाब नहीं होता है my dear friends, क्योंकि एमएलएम के अंदर नेटवर्क बिल्ड बना करना जरूरी होता है। आपको किसी ना किसी के पास जाना पड़ेगा, आपको एक बेहतर टीम डेवलप करनी पड़ेगी और बेहतर टीम डेवलप होगी, एजुकेटेड टीम डेवलप होगी, तब आप उस प्रोडक्ट को सेल कर पाएंगे। किसी भी एमएलएम के अंदर सेल परचेज जब होती है, बीच का जो प्रॉफिट जनरेट होता है उसी प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है एक प्रॉपर चैनल के जरिए। अगर आप नेटवर्क नहीं बना रहे हैं, it means कि आप जीरो। कितनी भी अच्छी कंपनी हो, कितने अच्छे बेहतरीन प्रोडक्ट हो, आप कितने अच्छे इंसान क्यों ना हो, लेकिन अगर आपकी टीम नहीं जी नहीं है तो इनकम नहीं है, सिंपल। और इसीलिए ONPASSIVE कर लेना चाहिए। आप जब आग, आप में से बहुत सारे लोगों ने डायरेक्ट सेलिंग और मल्टी लेवल marketing में इन्वॉल्वमेंट ली होगी, दो दो पांच पांच दस दस बीस बीस साल का अनुभव रहा होगा, और आपने देखा होगा जब हम मार्केट के अंदर जाते हैं तो बहुत सारे लोग या आपके रिलेटिव या आपके फ्रेंड्स या बहुत सारे लोग ऐसे मिलते हैं जो ये कहते हैं, गुरुदेव, गुरुजी, भाई साहब आप आए हैं, हम आपका रिगार्ड करते हैं, चलिए जो भी है आप दे दीजिए, रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, लेकिन प्लीज हम आपसे विनती है कि हमसे आगे नहीं होगा। क्यों भैया? क्योंकि हम किसी को बता नहीं सकते। क्यों भैया? क्योंकि हमारी आदत नहीं है। यानी कि हर एक आदमी के अंदर वो वो क्वालिटी या वो एक्सप्रेशन या वो एग्जीक्यूशन का लेवल नहीं होता है। कुछ लोग बहुत लिमिटेड या इंट्रोवर्ट्स होते हैं, वो अंतर्मुखी होते हैं, ज़्यादा बातचीत करना पसंद नहीं करते हैं, तो उन लोगों के लिए एमएलएम में अपॉर्चुनिटी के रूप में क्या है? Nothing, nothing my dear friends. और जब हम बात करते हैं ONPASSIVE की, ONPASSIVE उन सभी लोगों के लिए एक अवसर है जो भैया किसी को नहीं बता सकते, नहीं बताना चाहिए, नहीं, नहीं बताना चाहते, मत बताइए। कोई नहीं कहता ना सिस्टम कहता ना ONPASSIVE के सीईओ साहब कहते ना ONPASSIVE के कोई लीडर्स कहते, नॉट ए कंपल्सरी, कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर टीम बनाने की। आप अगर इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं और आप अपने परिवार को एक बेहतर भविष्य देना चाहते हैं, टेक्नोलॉजी से संबंधित कोई व्यापार करना चाहते हैं, तो आप इस बिजनेस के अंदर केवल और केवल और केवल एंट्री लेकर आप अपने बच्चों के भविष्य और अपने परिवार के पूरी जिंदगी को, परिवार के पूरे आ, माहौल को बदल सकते हैं ONPASSIVE के लिए। ONPASSIVE में आकर आप इसलिए भी ONPASSIVE कर लेना चाहिए। आप पहुंच बनाएं उन लोगों तक जो जीवन में कामयाब तो होना चाहते हैं, जो जीवन में संघर्ष तो कर रहे हैं, आर्थिक रूप से परेशानियों को तो झेल रहे हैं, लेकिन वो एमएलएम में नहीं इंटरेस्ट रखते, तो उन लोगों के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी के रूप में ONPASSIVE आप आने जा रहा है my dear friend. ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए बिकॉज वी आर करेक्ट कर रहे हैं, हम करेक्ट कर रहे हैं करप्शन को। It's a correction to corruption, यानी कि भ्रष्टाचार। अगर हम, क्योंकि हम ऑनलाइन की बात करते हैं तो इंटरनेट के ऊपर भी क्या भ्रष्टाचार है? क्या कहते हैं? क्वेश्चन पूछिए, क्या हमें जानकारी है क्या इंटरनेट पे भी भ्रष्टाचार होता है? यस माय डियर फ्रेंड्स, तरह तरह का। आज बड़ी बड़ी आईटी कंपनीज, हम नाम नहीं लेंगे किसी भी आईटी कंपनीज का, बड़ी बड़ी आईटी कंपनियों के ऊपर केस हो रहा है। क्यों भैया केस क्यों हो रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं वो गलत कर रहे हैं, इसलिए तो केस हो रहे हैं। डाटा को लीक किया जाता है, डाटा को सेल किया जाता है विदाउट, बिना किसी जानकारी के, और बहुत सारे तरीके हैं। इंटरनेट की बात करें तो साइबर क्राइम, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बदल बढ़ती है दोस्तों, उसी तरीके से साइबर क्राइम की क्राइम भी बढ़ते चले जाते हैं। कोई भी किसी के साथ आईडी हैक कर लेता है, कोई किसी के साथ कुछ कर लेता है, कोई कुछ कर लेता है, यानी कि कहीं ना कहीं ये भी एक भ्रष्टाचार का नतीजा है। किसी को ब्लैकमेल किया जा रहा है इंटरनेट के ऊपर, ये सारे तरीके चले आ रहे हैं। और दूसरी बात, हम भ्रष्टाचार की करें तो एक छोटे लेवल पर से लेकर और ऊपर से लेकर नीचे तक बहुत सारे चैनल्स के अंदर आपने देखा होगा कि करप्शन की मात्रा कितनी ज्यादा है।
कम समय में ज़्यादा पैसा बनाने की लालसा करप्शन को जन्म देती है और ONPASSIVE उसी को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने जा रहा है। एक नंबर से, एक प्रॉपर चैनल से, प्रॉपर सिस्टम से, लीगली हंड्रेड परसेंट जेन्युइन तरीके से एक आम आदमी के जीवन को बदला जा रहा है, आर्थिक रूप से बदला जाएगा आर्थिक तौर पर। यह है ONPASSIVE कॉन्सेप्ट। इसलिए भी हमें ONPASSIVE कर लेना चाहिए क्योंकि ONPASSIVE सभी की बेहतरी के लिए काम करने जा रहा है माय डियर फ्रेंड्स। और अगर बात करें कि ONPASSIVE क्यों कर लेना चाहिए, तो it's a treasure of product. यहाँ पर प्रोडक्ट के रूप में खजाना मिल रहा है हमें, खजाना। आप ये बक्सा देख रहे हैं, इसको थोड़ा सा इमेजिन कीजिए, ये आपके पास रखा है और ये टूल्स का बक्सा है, <laughs> ये हीरे जवाहरात का नहीं, इसके अंदर टूल्स भरे हुए हैं। कौन से टूल्स भैया, हमारे क्या काम आने वाले हैं टूल, हम तो इनको यूज नहीं करते, तो ये मुझे कैसे बनाने वाले हैं, ये खजाने के रूप में मुझे कैसे मिलेंगे? पहली बात दोस्तों, ये टूल्स हैं, इंटरनेट पर यूज करने वाले टूल्स हैं। क्या आज आप इंटरनेट यूज करते हैं? विदाउट इंटरनेट टूल्स के क्या आप इंटरनेट का कुछ बेनिफिट उठा पाते हैं? बिकॉज ये जो टूल्स हैं ये फंक्शनल एंटाइटी हैं किसी भी टेक्नोलॉजी के, फंक्शनल। जिस तरह अगर मैं इसको ऐसे देखूं, आपने सबने कंप्यूटर देखा है, लैपटॉप, ये वो सारी मोबाइल फोन, एंड्रॉइड फोन आज, आज आप, आपके और हमारे सबके बीच में है। आपके हाथ में भी मोबाइल होगा अगर आप मीटिंग अटेंड कर रहे हैं। मोबाइल के अंदर दो चीजें होती हैं, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर वो होता है जिनको हम छू सकते हैं और सॉफ्टवेयर वो होता है जिनको हम छू नहीं सकते, केवल देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। जैसे कि हम आज जूम को, जूम के ऊपर मीटिंग कर रहे हैं, क्या आप जूम को पकड़ सकते हैं? क्या आप जूम को छू सकते हैं? No my dear friend. Laptop है, अगर लैपटॉप के अंदर या फोन के अंदर जूम नहीं है तो क्या आप और हम ऐसे मीटिंग कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इस वर्चुअल मीटिंग को जो फंक्शन दे रहा है वो है जूम ऐप, यानी कि ये टूल्स हैं फंक्शनल एंटाइटी इस इंटरनेट की। और क्या आज हम इनको यूज नहीं कर रहे हैं क्या? डेफिनेटली यूज कर रहे हैं। क्या आपने आज से सुबह से यूट्यूब चलाई? नहीं चलाई? हाँ, सोचें, चलाई होगी डेफिनेटली। क्या आप फेसबुक पर गए? क्या आप व्हाट्सएप यूज किया? क्या आपने मेल चेक की? क्या आपने कोई वीडियो बनाकर उसमें एडिटिंग की? यस डेफिनेटली। क्या आपने अमेज़न फ्लिपकार्ट के ऊपर कोई प्रोडक्ट को सर्च किया?
या ऑनलाइन एजुकेशन से संबंधित कोई जानकारी ली? क्या आपने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की गूगल पे, फ़ोन पे, फला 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 फला, पेटीएम? डेफिनेटली। क्या हम जूम पर मीटिंग कर रहे हैं? यस, कर रहे हैं। It means my dear friends, यहाँ पर बहुत गौर कर कर समझने की बात यह है कि हम इन चीज़ों को, इस तरह के टूल्स को हम आज प्रेजेंट में यूज़ कर रहे हैं। आपको मिल क्या रहा है, हमें मिल क्या रहा है? क्या हम इस पे पैसा खर्च कर रहे हैं? डेफिनेटली आपका डाटा खर्च होता है, आप इंटरनेट यूज़ करते हैं, और कोई कोई कुछ प्रोफेशनल लोग जिन चीजों को हम फ्री में यूज़ करते हैं, प्रोफेशनल लोग इन्हीं चीजों के पैसे देके हैं, दे, देकर इनको यूज़ करते हैं ताकि बेहतर सुविधा हासिल की जा सके, बेहतर फीचर्स मिल सके। जिस तरह आप में से, हमारे में से बहुत सारे लोग जूम को यूज़ कर रहे हैं फ्री में, लेकिन हम पे कर रहे हैं जूम को क्योंकि हमने इसकी सुविधा को बढ़ाया। यानी कि आज आप, हम या जो भी व्यक्ति इंटरनेट को ले रहा है ना भैया अपने फोन में, वो इन टूल्स को यूज़ कर रहा है, लेकिन उसकी बदले आपको और हमें मिल क्या रहा है? हमारी जेब से पैसा जा रहा है उन चंद आईटी कंपनीज़ के पास। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ये ONPASSIVE के प्रोडक्ट इसलिए ये कहता हूँ कि ये खजाना है। ये क्यों खजाना है? क्योंकि ये वो बेहतरीन टूल्स हैं माय डियर फ्रेंड्स जो एक आम आदमी के हाथ में आने जा रहे हैं, और आम आम आदमी को इन टूल्स के यूज़ करने की वजह से इनकम जनरेट होने वाली है। अब कितना बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं आप प्रेजेंट सिस्टम में और आने वाले कमिंग ONPASSIVE कॉन्सेप्ट में। आज भी आप यूज़ कर रहे हैं, कुछ नहीं मिल रहा। भविष्य में जब ये ONPASSIVE के टूल्स आपके हाथ में आएँगे, इनको यूज़ करने से इनकम जनरेट होगी, तो क्या ये ट्रेंड बढ़ेगा? क्या ये वायरल होगा? और अगर नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा? क्या किसी को अच्छा नहीं लगेगा? वो यूट्यूब पर वीडियो देखता है दो घंटे तीन घंटे, उसे कुछ नहीं मिलता। जब वो ओ नेट के ऊपर हम यहाँ पर वीडियो देखेगा तो वो पैसा जनरेट करेगा। एक आम यूज़र की बात कर रहे हैं हम, डेफिनेटली। और ये सारे के सारे ये इसलिए भी वायरल और मतलब ब्लास्ट करने वाले हैं इंटरनेट की दुनिया में दोस्तों, ये समझने की बात है, क्योंकि ये एक तो सारे के सारे हमारे टूल्स हंड्रेड परसेंट लीगल हैं, लेजिमेट हैं, वायबल हैं, और सबसे खास बात है ये स्मार्ट टूल हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड टूल हैं, और इन टूल्स की वजह से एक एंड यूज़र यहाँ पर इनकम जनरेट करेगा। एक इस तरह के बेहतरीन कॉन्सेप्ट को जो डिज़ाइन किया जा रहा है उसका नाम है ONPASSIVE।
ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए साथियों क्योंकि ये वर्ल्ड का सबसे आसान तरीका है जिंदगी बदलने का। कैसे? चलिए इस पे थोड़ा सा बा, बात करते हैं। जब भी हम कोई काम करते हैं या आपने कोई बिजनेस किया है, आपने मल्टी लेवल marketing कॉन्सेप्ट किया है, आपने ट्रेडिशनल बिजनेस किया है, या आपने जॉब की है, या एग्रीकल्चर में काम किया है, या आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, आप कोई दुकान कर रहे हैं, आप आ, कोई प्रोफेशनल प्रोफेशन में हैं, आप एडवोकेट हैं, या जो भी है, हम जब भी कोई काम करते हैं इनकम जनरेट करने के लिए, क्योंकि काम हम अपने मर्जी से या आ, मतलब ऐवे ही तो नहीं करते हैं, चलो यार मेरा दिल कर रहा है मैं ये काम कर लेता हूं। नो my dear friends, हम अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं इनकम को, हम इनकम को देखकर ही तो काम करते हैं, इनकम प्राप्त करने के लिए ही तो काम करते हैं, क्योंकि सिस्टम ही ऐसा है, हम काम नहीं करेंगे तो इनकम जनरेट नहीं होगी। और फिर कितने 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 कार्य हमें करने पड़ते हैं, और सबसे बड़ी बात है कि लगातार करने पड़ते हैं। हमने ये सुना था, कोई भी व्यापार, कोई भी बिजनेस होता है वो साइकिल चलाने के समान होता है। जैसे हम साइकिल पर बैठते हैं, पैडल मारते हैं, पैडल मारते रहेंगे तो साइकिल आगे ग्रो चलती रहेगी। जैसे ही पैडल मारना छोड़ दिया तो साइकिल रुक जाएगी, और रुक रुक नहीं जाएगी, वो हमें गिरा भी देगी। क्या बिजनेस ऐसा ही तो है? नहीं है, लगातार काम करने पड़ते हैं। ONPASSIVE को इसलिए कहा जा रहा है कि ये OnPassive world's easiest life changing platform है, क्योंकि ONPASSIVE ये कहता है भैया कि हम आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं फाउंडर मेंबरशिप की। आप फाउंडर मेंबर बनिए 97 डॉलर के अंदर, देन प्रोडक्ट परचेज कीजिए कीजिए मेन ग्लोबल लॉन्चिंग पर, जिसकी कॉस्टिंग अप्रोक्सीमेटली 250 डॉलर के आसपास रहने वाली है। ये दो कार्य आपको करने हैं या किसी भी व्यक्ति को करने हैं, ये दो काम कोई कर लेता है तो वो अपनी लाइफ का सबसे बेहतर काम कर लेगा, और उस ये जो डिसीजन जो लेगा उसकी जिंदगी का सबसे बेहतर डिसीजन साबित होगा, क्योंकि ONPASSIVE एक न्यू व्यवस्था लेकर आ रहा है जो पुराने तरीके, पुरानी सोच थी कि भैया मेहनत करोगे, जितनी मेहनत करोगे उतना ज्यादा कामयाबी, या ये वो जो भी पुराने तरीके थे, उन सबको एक न्यू वे में एक नया रूपांतरण कर कर ONPASSIVE लेकर आ रहा है, जो ये कहता है कि आप फाउंडर मेंबर बनिए, that's it. आप एक बार प्रोडक्ट परचेज कीजिए out of your pocket, that's it. इतना ही करना ONPASSIVE आपके लिए सफलता की गारंटी देता है। दुनिया का पहला ऐसा प्लेटफॉर्म जो किसी भी व्यक्ति को 100% सफलता की गारंटी देता है, वो है my dear friends ONPASSIVE। इसलिए भी हमें ONPASSIVE कर लेना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ONPASSIVE इसलिए भी हमें कर लेना चाहिए because ONPASSIVE इंक्रीज करने जा रहा है हमारी स्ट्रेंथ को। कौन सी स्ट्रेंथ? क्या है फिजिकली स्ट्रेंथ कर देगा? No my dear friends, physically से पहले वो तो करेगा ही करेगा। सबसे पहली जो शक्ति है हमारी, जो एक मतलब चार्म पैदा करता है लाइफ में, क्योंकि हम अर्थ के युग में हैं। अर्थ मीन्स पैसा, हम पैसे के युग में हैं भैया, और बिना पैसे के हम कुछ भी नहीं सोच सकते या कुछ करने के बारे में कल्पना भी नहीं कर सकते। हम अर्थ के युग में, यानी कि पैसे के। ONPASSIVE एक, एक इस तरह के कॉन्सेप्ट को डिजाइन कर रहा है जहां पर फाइनेंशियली आर्थिक रूप से आपको मजबूत बनाया जाएगा। जब आप आर्थिक रूप से मजबूत होंगे तो आप डेफिनेटली मानसिक रूप से मजबूत नहीं होते हैं क्या? ऐसा होता है? बिल्कुल, डेफिनेटली। जब हम आर्थिक रूप से मजबूत होते हैं तो हम मानसिक रूप से भी मजबूत होते हैं, और ONPASSIVE के संस्कार के साथ जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम मानसिक रूप के से स्ट्रोंग होने के साथ साथ हम सोशली और मोरली भी स्ट्रोंग होने जा रहे हैं। ये एजुकेशन, ये संस्कार ONPASSIVE दे रहा है, और इसके उदाहरण आपको कई तरह के वेबिनार्स और फाउंडर शेयरिंग सेशन के अंदर आपको देखने को मिलते होंगे। जो लोग अपने जीवन के बारे में भी निश्चित नहीं थे, ONPASSIVE की सोच लेने के बाद, ONPASSIVE के संस्कार लेने के बाद, वो अपने बारे में कम सोचकर दूसरे लोगों के बारे में ज्यादा सोच रहे हैं कि हमें दूसरे लोगों का भला करना है, दूसरे लोगों के लिए ये करना है, दूसरे लोगों के लिए वो करना है। इस तरह की विचारधारा, इस तरह की सोच जो डेवलप की जा रही है, वो है, वो कॉन्सेप्ट है दोस्तों ONPASSIVE। हमें इसलिए भी ONPASSIVE कर लेना चाहिए क्योंकि हम आर्थिक, मानसिक, शारीरिक और सामाजिक और नैतिक हर तरह से हर पहलू पर अपने आप को मजबूत बनाने जा रहे हैं अगर हम ONPASSIVE के अंदर हैं। It's remove your biggest obstacle. ये हमारी जिंदगी का सबसे जो बड़ा उदाहरण है, जो सॉरी सबसे बड़ा जो रुकावट है, उसको हमेशा हमेशा के लिए दूर करना। और वो तो आप सबको पता ही है, और वो है मनी राम, यानी कि पैसा।
हम मिडिल क्लास फैमिली में हैं, सभी लोग से बिलोंग करते हैं, मिडल, लोअर मिडल या अपर मिडल, इसी तरह की फैमिली से हम सभी लोग हैं, ऐसा मैं समझता हूँ। और हमारे परिवार में जब कोई खुशी आती है तो जुगाड़ देखना पड़ता है, कोई प्रॉब्लम आती है, हारी बीमारी आती है तो जुगाड़ देखना पड़ता है। क्या हम अपने पूरे जीवन को इसी संघर्ष में नहीं गुजारते हैं क्या? और उस संघर्ष वाला जो जीवन है, जो हमने सालों साल गुजारा है भैया, उसको हमेशा हमेशा के लिए हमारे जीवन से डिलीट करने जा रही है। उस बेहतरीन कॉन्सेप्ट का नाम है ONPASSIVE. यानी कि हमारी जिंदगी का, एस सर ने एक बार कहा था कि हमारी जो भी ONPASSIVE के फाउंडर मेंबर हैं, चाहे वो कभी भी आए हैं, चाहे कोई आज फाउंडर बन रहा है या कोई दो महीने बाद फाउंडर बनेगा, जब तक भी बनेगा, ONPASSIVE में आने के बाद ये उनकी जिंदगी की आखिरी पीढ़ी होगी, उनके परिवार की आखिरी पीढ़ी होगी जिन्होंने कभी आर्थिक मंदी देखी हो गई। क्या इतनी बड़ी बात कोई आसानी से बोल सकता है क्या? या किसी भी सैकड़ों लाखों लोगों को कोई इस तरह का विश्वास कोई एवे ही दिला सकता है क्या? उसके पीछे कोई टेक्नोलॉजी है, कोई सिस्टम है, और सबसे बड़ी बात है कि वो सोच है जो ज्यादा से ज्यादा लोगों के जीवन में प्रभाव डालना चाहती है। It means कि my dear friends, आपको और हम सभी को, सभी फाउंडर्स को ये एक बेहतरीन सोच के साथ ONPASSIVE के अंदर बने रहना है कि ये हमारी जिंदगी के अंदर आया है तो ये हमारे अच्छे कर्मों का फल है जो हमारी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए जो बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है, रुकावट है, अड़चन है, बैरियर है, उसको डिलीट करने जा रहा है। इसलिए भी ONPASSIVE हमें कर लेना चाहिए। ONPASSIVE करने का एक ये एक बहुत अच्छा रीजन है। Do you believe in charity? क्या आप दान में विश्वास करते हैं? क्या आप दूसरे लोगों की मदद करना पसंद करते हैं? क्या आप पे बैक टू सोसाइटी पर काम करना चाहते हैं? यानी कि हम आज इसको ऐसे देखते हैं, आज आप और हम या कोई भी व्यक्ति जिस भी लेवल पर है, सामाजिक या आर्थिक लेवल पर है, या जिस भी पोजीशन पर आप समझ लें, ऐसा सोच लें कि जिस भी पोजीशन पर है, क्या वो अकेले अपने दम पर है? नो my dear friends, समाज के विभिन्न प्रकार के लोगों ने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से हेल्प की होगी जब हम आज यहाँ पर पहुंचे हैं। इसको आप ऐसे देख सकते हैं, जब आप बच्चे थे तो आप स्कूल के अंदर गए थे, तो किसी जिस स्कूल में आप गए थे वो स्कूल किसी ने बनाया, उसमें टीचर्स के, कोई टीचर्स पढ़ा रहे थे, या आगे आप ट्यूशन लिया, या आगे आप और कुछ कार्य किया, तो कहीं कहीं ना कहीं बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर को आपने यूज किया अपने जीवन में यहाँ तक पहुंचने के लिए, तो वो किसी ना किसी के द्वारा बनाया गया होगा।
कुछ लोगों के चैरिटेबल रूप से बनाया हो सकता है, बनाया गया हो। यानी कि आज समाज ने हमारे को इस लेवल पर पहुँचाने के लिए बहुत योगदान दिया, लेकिन आज हम जिस लेवल पर पहुँच गए, आज हम समाज को क्या दे रहे हैं, ये क्वेश्चन मार्क है। क्यों चाहते हैं सभी लोग? क्योंकि हम भारतीय संस्कृति के लोग हैं, भारतीय संस्कृति में दान को सर्वोत्तम माना गया है और गुप्त दान यानी कि जिस पता भी ना लगे हमने किसी की मदद कर दी, उसको तो और ज्यादा महत्व और वैल्यू दी गई है। लेकिन आज बहुत लोग चाहते हैं डेफिनेटली, लेकिन हम कर नहीं पाते चाहते हुए भी। आपने कोरोना काल में देखा होगा कितने लोगों ने कितने लोगों की मदद की, अपने घर से आगे से आगे बढ़ गए, क्योंकि ये इट्स आवर बेसिक नेचर, ये हमारा एक भारतीय होने के नाते एक हमारा बेसिक नेचर है, स्वभाव है कि हम चाहते हैं हम दूसरे लोगों का, का भला करना, परोपकार करना, लेकिन हम उस कंडीशन में हों तभी तो। लेकिन आज की जो आर्थिक व्यवस्था चली आ रही है, उस व्यवस्था के अंदर हम अपनी दाल रोटी, अपने, अपने रहन सहन को भी ठीक ठाक चला लें, उसी संघर्ष में पूरे जीवन में हम काम करते रहते हैं दोस्तों। लेकिन ONPASSIVE, इसलिए इस ONPASSIVE करने का ये किसी का भी एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है कि वो समाज के लिए कुछ बेहतर कार्य करना चाहता है, समाज को कुछ बेहतर देना चाहता है। ONPASSIVE आपका स्वागत करता है। दूसरे लोगों की मदद करना ये एक आत्म संतुष्टि का भाव पैदा करता है। और आपने देखा भी होगा, जब हम किसी वास्तव में किसी जरूरतमंद की मदद करते हैं तो ये एक संतुष्टि आती है, एक आत्म संतुष्टि मिलती है, एक अच्छा एहसास जिसे कह सकते हैं वो हमें मिलता है। और दूसरों की मदद करना, जीवन को ब्राइटन करना, उज्जवल करना, या अपने जीवन में उस परमपिता परमात्मा की रोशनी को महसूस करना, एक बहुत महसूस करने का एक बहुत बड़ा साधन है हेल्पिंग अदर्स। ONPASSIVE में आने के बाद ये सारी चीजें हम अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि सारी चीजें मूव होती है मिस्टर मनीराम से, और यहाँ पर उसी की एक बेहतर व्यवस्था सभी फाउंडर्स के लिए की जा रही है। ये बहुत बड़ा रीजन हो सकता है। ONPASSIVE को करने के ये भी एक कुछ कारण है, real financial freedom, real time freedom, यानी कि एक आर्थिक आजादी का एहसास जो ये मोहतरमा ले रही हैं। चेयर पे बैठी हैं, इनको समय की कोई पाबंदी नहीं है, यानी कि ये टाइम फ्रीडम और फाइनेंशियल फ्रीडम का एहसास ले रही हैं। और अगर हम आज वास्तव में चाहते हैं अपने जीवन में एक बेहतर, जीवन में एक बेहतर, बेहतर बदलाव, तो ONPASSIVE आपका स्वागत करता है। ONPASSIVE ये कहता है कि यहाँ आपको वास्तव में फाइनेंशियल फ्रीडम मिलेगी। क्या हम आज हैं फाइनेंशियल फ्रीडम फ्री? क्या हम आज हैं टाइम फ्री? क्या हम आप अपनी मर्जी से अपने अपने हिसाब से सारे कार्य मैनेज करते हैं? नो my dear friend, हम टाइम बाउंड हैं। हम कुछ भी कार्य कर रहे हैं क्योंकि वर्तमान का जो सिस्टम काम कर रहा है वो टाइम सेलिंग कॉन्सेप्ट पे हम काम कर रहे हैं। हम चाहे प्रोफेशनल हो, चाहे हम शॉपकीपर हो, चाहे हम जॉब में हो, चाहे गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब है, हम अपने समय को इन्वेस्ट करते हैं तो वो हमें पैसा जनरेट करता है। Because हमने हमेशा देखा है, जयपाल गेटी जी की एक लाइन हमें याद आती है, बहुत बड़े बड़े अर्थशास्त्री हुए हैं, उन्होंने कहा है time is equal to money, यानी कि जितने वर्किंग आवर्स आपके पास होंगे उतना ही आप पैसा जनरेट कर पाएंगे। वर्किंग आवर्स नहीं देंगे तो पैसा जनरेट नहीं होगा, that's it. लेकिन इस टेंडेंसी को, इस थीम को भी ONPASSIVE ब्रेक करने जा रहा है, because यहां पर आपके लिए जो कार्य करने जा रही है वो कार्य करेगी टेक्नोलॉजी। आपके टाइम को जो बढ़ाएगी, टाइम कंपाउंड जो करेगी वो करेगी टेक्नोलॉजी। और जितना टाइम कंपाउंड होगा उतना ही ज्यादा कार्य होगा, उतना जितना ज्यादा कार्य होगा उतना ही ज्यादा पैसा बनेगा। Simple formula. तो ये आपको रियल फाइनेंशियल और टाइम फ्रीडम देने जा रहा है, इसलिए भी ONPASSIVE करना बेहतर साबित हो सकता है। ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए क्योंकि ये समानता का अवसर दे रहा है, काम करने की समान अवसर सभी के लिए, चाहे कोई अमीर है चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई पढ़ा लिखा है चाहे कोई अनपढ़ है, चाहे कोई वुमेन महिला है चाहे कोई पुरुष है, चाहे कोई वर्किंग लेडी है या हाउस वाइफ है या गर्ल है या बॉय है, everyone is equal here. यहां सभी के लिए, सभी के लिए समान अवसर हैं पैसा बनाने के। दोस्तों, किसी को अलग-अलग फ्रेम में रखकर नहीं देखा जा रहा, चाहे कोई किसी की जीरो टीम है वो भी सेम फ्रेम में है, चाहे किसी की हजार की टीम है या दस हजार की टीम है या एक लाख की टीम है, वो भी सेम फ्रेम में है। वो फ्रेम है ONPASSIVE के फाउंडर मेंबर का। ONPASSIVE का फाउंडर मेंबर बनना ही अपने आप में जीत की गारंटी है। इस तरह के बेहतरीन कॉन्सेप्ट का नाम है my dear friends ONPASSIVE. ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए because it's all done for you. ऐसी सुंदर व्यवस्था जहां पर आपके लिए कोई ये कह रहा है कि मैं आपके लिए सब कुछ तैयार कर रहा हूं भैया, आपके लिए सब कुछ, किसी भी व्यापार के लिए जिन चीजों की आवश्यकता होती है, जैसे कि मैं अगर कोई व्यापार करना चाहूं, कोई बिजनेस डेवलप करना चाहूं, पहले मुझे प्रीमाइज लेना पड़ेगा, जगह लेनी पड़ेगी, फिर उसके उसके डेकोरेशन करनी पड़ेगी, फिर उसके अंदर माल भरना पड़ेगा, फिर उसकी एडवर्टाइजमेंट और marketing पर काम करना पड़ेगा, फिर उसके अपने सोशल सर्कल के जरिए या सोशल मीडिया पे या जहां भी मैं उसको प्रमोट करना चाहूं मैं प्रमोट करूंगा, और तब भी सफलता की गारंटी है क्या? नो। और ONPASSIVE ये कहता है कि आप मेरे पास आइए, आप फाउंडर मेंबर बनिए, यहां पर आपकी ऑनलाइन दुकान मैं बना कर दे रहा हूं, उसको सजा कर मैं दे रहा हूं, उसके अंदर जो प्रोडक्ट है वो मैं दे रहा हूं, उसके लिए एडवर्टाइजमेंट है वो मैं कर रहा हूं, उसके लिए marketing है वो मैं कर रहा हूं, उसके लिए lead, sign up, everything is done for you. आपको केवल एक को फाउंडर यानी कि एक मालिकाना हक मिल रहा है ONPASSIVE में। इससा इससे बेहतरीन क्या हो सकता है? यानी कि जब ऐसा होता है तो इसको कहते हैं stress free lifestyle. Stress free lifestyle को जब आप एंजॉय करना चाहते हैं या आप वास्तव में चाहते हैं कि जीवन एक ऐसा हो जहां पर हमें काम करना अपनी इच्छा से, मदद करनी अपनी इच्छा से, हम दुनिया के लोगों की मदद करें, इनकम कैसे जनरेट होगी इसकी टेंशन ही ना लें, इस तरह के लाइफस्टाइल को कहते हैं Stress Free Lifestyle। और इस महानुभाव को आप देख रहे हैं, क्या जबरदस्त एक्साइटमेंट है दोनों मुट्ठी भींच कर, और इस तरह के एहसास को अगर आप भी लेना चाहते हैं तो my dear friends, ONPASSIVE आपका स्वागत करता है। इसलिए कहा जाता है in it to win it, यानी कि आप अगर ONPASSIVE के अंदर हैं तो आपकी जीत निश्चित है, संभावित निश्चित नहीं, निश्चित है। अगर आप ONPASSIVE को करना चाहते हैं तो ये एक कारण है कि इसलिए भी कर लेना चाहिए क्योंकि आप वर्ल्ड बेस्ट सीईओ के साथ काम करने वाले हैं। अब बहुत लोगों को, जो नए लोग आएंगे, हो सकता है उनको ना क्लियर हो कैसे वर्ल्ड के बेस्ट सीईओ हैं, भाई साहब आपने ऐसे ही बोल दिया। दोस्तों, सबसे पहले पहली बात कि ONPASSIVE की जो विचारधारा है वो इन्हीं की है, इन्हीं का ब्रेन चाइल्ड है ONPASSIVE। और इनको जहां तक आप सभी लोग जो भी काफी समय से ONPASSIVE के साथ जुड़े हुए हैं वो बेहतर समझते हैं कि इनको किसी को भी हमारे जैसे लोगों को नौ नौ हजार रुपए में फाउंडर मेंबर बनाने की आवश्यकता कतई नहीं थी।
कतई नहीं थी, क्योंकि टेक्नोलॉजी की समझ इनकी, डिजाइन इनका, प्रोडक्ट इनका, पैसा इनका, सब कुछ सिस्टम को बनाने वाले ये, क्या जरूरत थी इनको फाउंडर मेंबर बनाने की? लेकिन वो जो सोच है इनकी, वो इन्हें दुनिया का सबसे बेस्ट सीईओ साबित करती है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं अपने इस वेल्थ में शेयरिंग दूं और उनके जीवन स्तर को बेहतर बनाए। पहली बात। दूसरी बात, आज जो एम्प्लॉइज काम करते हैं कंपनी के अंदर, हैदराबाद ऑफिस के अंदर हैं, जो हमारे इस पूरे टूल्स के ऊपर वर्कआउट कर रहे हैं, डाटा साइंटिस्ट हैं, आईटी प्रोफेशनल लोग हैं जो पंद्रह पंद्रह बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल का अनुभव रखते हैं अपनी फील्ड का, उस लेवल के लोग आज ONPASSIVE में इन पूरे एम्प्लॉइज के रूप में काम कर रहे हैं। उनके लिए कितनी सुंदर व्यवस्था, क्या आपने सोचा या देखा कहीं कभी ऐसा ऐसा सीईओ जो ये कहता है हम अपने एम्प्लॉइज को every month compound fixed rate of interest से इंक्रीमेंट देंगे? क्या आपने कभी देखा कोई ऐसा सीईओ जो अपने एम्प्लॉइज की को एप्रिसिएट करने के लिए उनको हर महीने एक एसयूवी गिफ्ट कर दे? क्या आपने देखा ऐसा सीईओ जो अपने एम्प्लॉइज को बेहतर एहसास करवाने के लिए हर वीक लाख लाख डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के फोन गिफ्ट कर दे, लाख लाख रुपए की मोटरसाइकिल स्कूटीज गिफ्ट कर दे, ओनली फॉर एप्रिसिएशन? और वो भी तब जब वो मार्केट में हम अभी तक लॉन्च नहीं हुए हैं। और सबसे बड़ी बात है, मतलब दूसरों को खुशियां देने का जो दिल है वो है ONPASSIVE के सीईओ के पास। और उसका अंदाजा चलिए गिफ्ट एक बार देने की सोच ले एक बार, लेकिन एवरी थर्टी डेज एक एसयूवी गिफ्ट की जाएगी ONPASSIVE के एम्प्लॉइज को। क्या आप इसे छोटी बात समझते हैं? बहुत बड़ा है दिल, बहुत बड़ा है। और दूसरा देखिए क्या एहसास करवाया है, मतलब कलर चूज कीजिए, आपको दो तीन कलर की एसयूवी गाड़ी ऑफिस के अंदर खड़ी है और जिस एम्प्लॉइज को वो मिली मिस्टर तन्मय पॉल, उसको ये एहसास करवाया कि आप हमारे लिए कितने वैल्यूएबल हैं, आप एक एम्प्लॉय नहीं है, कंपनी के पार्टनर हैं, आपको जो गाड़ी जिस कलर की पसंद है आप उसको चूज कीजिए।
ये अपने आप में एक ग्रेट फीलिंग देने वाली है my dear friends. ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए कि हम एक बेहतरीन व्यक्ति के नेतृत्व में इस कॉन्सेप्ट में हैं और करने के लिए तो कुछ भी नहीं है, हमें केवल वेट एंड वॉच करनी है, सिस्टम को क्रिएट और जनरेट होते हुए देखना है। और ONPASSIVE इसलिए भी कर लेना चाहिए because it's a restriction free business. ये बिना किसी पाबंदी का बिजनेस कॉन्सेप्ट है। यहां आपके, आपकी इनकम पर कोई पाबंदी नहीं है, just like other MLM companies, जैसा कि उनमें कैपिंग सिस्टम होता है अलग-अलग तरह के फंड्स के ऊपर। यहां किसी तरह का कोई पाबंदी नहीं है, जो भी इनकम जनरेट होगी आपके स्ट्रक्चर में वो आपकी। यहां किसी तरह की ट्रांजैक्शन के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, चाहे आप दिन में पचास बार ट्रांजैक्शन करें विदाउट एनी चार्ज। यहां की जो ये टूल्स मिल रहे हैं, जब हम IT tools use करते हैं दोस्तों, फ्री वर्जन जब हम यूज करते हैं तो उसकी लिमिटेशन होती है उसके फीचर्स की। जब हम पेड वर्जन यूज करते हैं तब वो अनलिमिटेड होता है, और जब हम पेड वर्जन लेते हैं तो हमें एवरी मंथ सब्सक्रिप्शन पे करना पड़ता है आउट ऑफ our pocket. लेकिन ONPASSIVE एक इतनी सुंदर व्यवस्था के साथ हमें मिलने जा रहा है जो ये कहता है कि एक बार आप सब्सक्रिप्शन पे करेंगे और लाइफ टाइम, और आपकी लाइफ के बाद आपके आने वाली पीढ़ियों की लाइफ टाइम और उनके बाद उनकी आने वाले पीढ़ियों की लाइफ टाइम आप इन टूल्स को अनलिमिटेड एक्सेस कर पाएंगे। यानी कि किसी भी तरह का कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा, because it's a done deal my dear friends. इसलिए भी ONPASSIVE कर लेना चाहिए। <clears throat> बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे कारण हैं दोस्तों, आपके पास भी बहुत जेन्युइन और बहुत बेहतरीन, अ, कारण हो सकते हैं ONPASSIVE को करने के। और, अ, मैं तो ये कहता हूं, अगर ONPASSIVE में आ गए हैं तो धन्यवाद करते रहें, करते रहें, करते रहें परमपिता परमात्मा का, और अपने नजरिए को पॉजिटिव रखें, सकारात्मक नजरिया रखें, क्योंकि नकारात्मक नजरिया रखकर आप कुछ हासिल नहीं कर पाए। और आज की इस लास्ट स्लाइड में मैं thank you कहना चाहूंगा सबसे पहले परमपिता परमात्मा का, उस गॉड का, ऑलमाइटी गॉड का, जिनकी वजह से, जिनके आशीर्वाद से, जिनकी, अ, कृपा दृष्टि से ONPASSIVE मेरे जीवन में आया स्पेशली, और मैं, मेरे जैसे जितने भी फाउंडर मेंबर्स हैं सभी के जीवन में आया और समझ में आया, आया और समझ में आया, ये बड़ी बात है। तो धन्यवाद God, thanks to mister S Mufareh और उनकी टेक्निकल टीम, जिन्होंने इस तरह के विचार रखकर हमारे जीवन को एक सुरक्षित भविष्य देने का एहसास जो दिया, और जो टेक्निकल टीम दिन रात मेहनत करके ये सारी चीजों पर तीन, पिछले तीन साल से वर्कआउट कर रही है। आप, अ, जरा सोचे तो सही, कुछ लोग नकारात्मक बात करते हैं, आप जरा सोचे तो सही, ये तीन साल से क्या मजाक हो रहा है?
<laughs> लाखों रुपया इन्वेस्ट, करोड़ों करोड़ों रुपया इन्वेस्ट किया जा रहा है, लोगों को अप्रिशिएट किया जाता है, गिफ्ट किया, ये एक मज़ाक चल रहा है। चीज़ें वास्तविकता में डेवलप हो रही है। तो thank you S sir and पूरी टेक्निकल टीम, thank you मेरे सीनियर इंट्रोड्यूसर जिन्होंने मुझे इस ONPASSIVE जैसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट के बारे में जानकारी दी। मैं उनका तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ पूरे परिवार सहित कि उन्होंने हमें हमारे जीवन में निश्चितता लाने के लिए इस कॉन्सेप्ट को बताने का जो प्रयास किया। तो thank you Subhash Nain sir, and thank you all founders, team champion and team global and all LC members, senior leaders जो प्रयास कर रहे हैं लगातार तीन तीन साल से लगातार वेबिनार्स कर रहे हैं और इस तरह के बेहतरीन कॉन्सेप्ट की समझ बनाने का प्रयास कर रहे हैं सभी लोगों के लिए, तो उन सभी का धन्यवाद। आप सभी फाउंडर्स का जो इतने समय से यहाँ पर उपस्थित हैं, आज के इस प्रेजेंटेशन को अटेंड कर रहे हैं, तो आप सभी का भी हृदय की गहराइयों से धन्यवाद। और TEAM BEACON FIRE के इस मंच का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं और यहाँ की पूरी core team, Subhash Nain sir, OP Verma sir, Santosh ji, Lala Vats ji, जो रेगुलर प्रयास करते हैं इस प्रोग्राम को, डॉक्टर विश्वास जी जो लगातार प्रयास करते हैं इस कॉन्सेप्ट को, इस वेबिनार को ऑर्गेनाइज करने में अपने अपने लेवल पर जो भी योगदान देते हैं, उन सभी कोर टीम का मैं पूरी कोर टीम मेंबर्स का, अगर किसी का नाम छूट गया है तो मुझे माफ करें, तो उन सभी लोगों का मैं तहे दिल से, दिल की गहराइयों से अभिनंदन और स्वागत करता हूं। Thank you, thank you, thank you very much all of you my dear friends, and over to you Subhash Nain sir.
Thank you sir, thank you Harish ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज आपने जो why ONPASSIVE के ऊपर सर जो भी पॉइंट रखे सर, हर रोज की तरह जैसा एक एक स्लाइड है जो वो वास्तव में लाजवाब है सर, और उसके ऊपर एक एक पूरा वेबिनार किया जा सकता है हर स्लाइड पे। और आप अपने शब्दों से उसको कैसे कंक्लूड करते हैं सर, इतने शानदार तरीके से, इतने साधारण तरीके से, तो वाकई में लाजवाब है सर। Thank you sir आपका।
Thank you sir, thank you, welcome.
तो आज जो भी साथी इस मंच पे उपस्थित हैं तो उन साथियों के लिए भी ये पॉइंट बहुत ही उपयोगी साबित होंगे, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ, क्योंकि जो भी पॉइंट्स इतनी मेहनत के साथ जो ये प्रेजेंटेशन में बताए गए हैं, तो उन पॉइंट्स को कहीं ना कहीं हम भी रिलेट करते हैं जब इन चीजों के बारे में सोचते हैं। तो साथियों, ONPASSIVE में जो भी सारा का सारा काम है वो All Done for you, यानी हमारे लिए वो तैयार है। हमें क्या करना है, सिर्फ इसमें एंटर करना है, वो भी रिस्ट्रिक्शन फ्री है, उसके ऊपर भी कोई पाबंदी नहीं है।
इतना शानदार और इतना लाजवाब सिस्टम आज तक हमने कभी ज़िंदगी में शायद ही देखा होगा और न ही अभी आने वाले समय में हम देख पाएँगे, क्योंकि इसमें जो भी साथी आ गए हैं उनके लिए भी पूरी कोई पाबंदी नहीं है और जो नहीं आए हैं उनके आने की भी कोई पाबंदी नहीं है और यहाँ जो आए हुए हैं उनके जाने की भी कोई पाबंदी नहीं है। यहाँ टोटली रिस्ट्रिक्शन फ्री है ये। तो बहुत शानदार सर, आपका वंस अगेन welcome करता है पूरा TEAM BEACON FIRE मंच की जो कोर टीम है और जो भी साथी आज इस मंच पे उपस्थित हैं, जो अपना कीमती समय अपने लिए निकाल कर आए हैं, मैं उनका भी तहे दिल से धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इस प्रेजेंटेशन को सुना और मैं उम्मीद करता हूं कि उनको भी इस प्रेजेंटेशन से इतना फायदा होगा कि यदि वे इस प्रेजेंटेशन को बार-बार सुनेंगे और बहुत से साथियों की जो जिंदगियां हैं उनमें बदलाव लाने में इस प्रेजेंटेशन से आप बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं। तो thank you सभी साथियों का भी। तो अभी कुछ साथी हमारे बीच में हैंड रेज किए हुए हैं, तो हम वाई ONPASSIVE के ऊपर ही उनके जो व्यू होंगे वो लेंगे। No question answer, no sharing, only अपना इंट्रोडक्शन और उसके बाद अपनी वाई ONPASSIVE के ऊपर आपका क्या व्यू है, विचार है, तो उस पे ही बोलना है, क्योंकि टाइम भी लगभग नज़दीक ही है जो सेशन का है। तो आमंत्रित करें सर।
जी सर, जी बिल्कुल।
तो सबसे पहले हमारे एक सीनियर साथी हैं डॉक्टर विश्वास जी, welcome है सर आपका। आप आइए मंच पे, मंच आपका स्वागत करता है और आप अपनी बात रखिए सर वाई ONPASSIVE के ऊपर ही।
शुभ संध्या। ONPASSIVE परिवार के OTBF मंच के हमारे होस्ट SHARMA सर का प्रणाम करता हूँ। सभी को होस्ट जैसे कि हमारे नैन सर, ओम प्रकाश वर्मा सर, लाला भट्ट जी, संतोष साहू जी सहित सभी फाउंडर का यहाँ पर अभिनंदन करता हूँ। और मेरे साथ आए हुए मातृशक्ति शंपा सरकार दीदी, गौरी रानी दीदी, सी डॉक्टर आशीष विश्वास सहित सभी का मैं यहाँ पर धन्यवाद करता हूँ। ज्यादा समय नहीं लूंगा। हमारे HARISH SHARMA सर जी ने अनगिनत कारण बता चुके हैं कि हमें ONPASSIVE क्यों करना चाहिए। कोई कोना शेष नहीं रहा, फिर भी मैं बताऊंगा कि ONPASSIVE इसलिए करना चाहिए कि सभी एम्प्लॉय, सभी इंजीनियर, IT engineer, engineer हमारे भारत के है और हेड ऑफिस हमारे भारत के हैदराबाद में है। और ONPASSIVE इसलिए करना चाहिए क्योंकि हम भारतीय लोग सामाजिक है, वसुधैव कुटुंबकम, हम चैरिटी करना चाहते हैं, हम समाज सेवा करने का दबा करते हैं, इसलिए हमें करना चाहिए। और ONPASSIVE इसलिए करना चाहिए, अभी तक हम जितने चिटफंड कंपनियों में रियल एस्टेट में हम चले गए हैं वो सभी हम यहाँ से शुद्ध सहित वसूल करेंगे। और सर जी ने एक बात और बताया है कि नेटवर्किंग बिजनेस में भी भ्रष्टाचार होता है, बिल्कुल होता है सर। 2008-9 में राजू रामलिंगम, आपने तो नाम नहीं लिया, मैं नाम लेकर के कहता हूँ, राजू राम रामलिंगम जो सत्यम कंप्यूटर के द्वारा अरबों रुपया का घोटाला किया था, उस समय उस दौर में सीएस थोड़ा डाउन हो गया था। लोगों ने बोला था कि डॉक्टर साहब आपके बच्चे को सीएस क्यों करवाया, एमबीबीएस कराते या चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाते आ, या होटल मैनेजमेंट कराते। तो मेरा बच्चा ने बोला था कि आप शांति रखिए, ऊपर आएगा। वो दौर आ गया है। मेरा बच्चा ने जो भविष्यवाणी किया था, बच्चा मेरा सोलह साल का बच्चा ने बोला था, आज <clears throat> वही चीज है, डिजिटल युग आ गया है, सॉफ्टवेयर का युग आ गया है, और कौन लोग जोड़ नहीं पा रहे हैं यहाँ पर। जो लोग अभी तक विश्वास नहीं कर रहे, वो ग्रेजुएट है या पोस्ट ग्रेजुएट है, उससे मतलब नहीं है। जो ONPASSIVE का डिजाइन समझ नहीं पा रहे हैं, वो लोग जोड़ नहीं पा रहे, उनके नसीब में नहीं है, भाग्य में नहीं है। हमारा भाग्य में है, हम गर्व से कहते हैं कि हम ONPASSIVE करते हैं और यहाँ से हमें मिलेगा, क्योंकि हमारे भारत से लाखों मतलब प्रोफेशनल एजुकेटेड उच्च क्वालिटी लोग, इतना माइंडेड लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। इस मंच में भी हमारे जितने को होस्ट है, जितना फाउंडर है, किनका एजुकेशन क्या है, किनका आकार क्या है, किनका हैसियत क्या है। शायद मैं एक कवि होने के नाते मैं भाषा के द्वारा समझ लेता हूँ, क्षमा कीजिएगा। तो भाषा के द्वारा सभी कुछ समय समझा जा, जा सकता है कि प्रीत और बेर और छल ये भाषा के द्वारा उभार करके आता है। और हमें कुछ करना है जीवन में, चैरिटी करना है तो ONPASSIVE करना चाहिए। यहाँ तक कहकर विराम लूंगा क्योंकि समय भी हो गया। नमस्कार सर, सभी को प्रणाम करता हूँ। Over to host.
Thank you sir, thank you doctor Vishwas ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपने अपने व्यू रखे कि ये भी एक बहुत बड़ी बात है सर। भाई चैरिटी, जो चैरिटी कब करता है कोई व्यक्ति, जब वो संपन्न हो जाता है तभी वो चैरिटी के बारे में सोचता है। और ONPASSIVE की जैसा कि हर प्रेजेंटेशन में बताया जाता है कि हर तरह से संपन्न करने जा रही है, हर तरह से टोटली फ्रीडम, यानी चाहे वो फाइनेंशियल फ्रीडम हो, टाइम फ्रीडम हो, तो हर हर तरह की हमें वो आज़ादी मिलने जा रही है यदि हमने इसको ध्यान से समझ लिया तो। थैंक यू सर आपका,
धन्यवाद सर, धन्यवाद।
नेक्स्ट साथी हमारे जितेंद्र जितेंद्र सिंह जी, वेलकम है जितेंद्र जी, आप भी अपना परिचय देकर और शॉर्ट में अपना वाई ONPASSIVE के ऊपर जो भी व्यू है वो रख सकते हैं सर। जितेंद्र सिंह जी।
सर आवाज पहुँच पा रही है?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। सर सर नमस्कार।
जी welcome.
सर सभी TEAM BEACON FIRE के मंच पे जितने भी उपस्थित साथी हैं सभी को मेरा नमस्कार। और सर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से सर जो प्लान प्रेजेंटेशन HARISH sir जी ने जो दिया है सर, आज की जो अभी जो इसकी जो वीडियो निकल के आएगी, जो यूट्यूब पे आएगा सिस्टम, तो सर आज की जो वीडियो को सुन लेगा, आज तो सर हर रोज से एकदम बहुत ही जबरदस्त तरीके से अलग है। तो जो भी आज सुनेगा वो निश्चित ही और सुनने के बाद अच्छे से पॉजिटिव डिसीजन नहीं ले पाएगा सर, वो पूरे जीवन भर पश्चाताप करेगा। मैं जहाँ तक पहुंचा हूं, मैंने इतनी सीरियसली होके आज की मीटिंग को सुना है कि जो व्यक्ति इस मीटिंग को, आज की मीटिंग को अटेंड किया है वो तो धन्य है ही, लेकिन यूट्यूब के माध्यम से सुन के और अपने डिसीजन को पॉजिटिव की सोच नहीं ले जाएंगे, पॉजिटिव तरफ नहीं ले जाएंगे सर, वो निश्चित ही पश्चाताप करेंगे, बहुत बुरी तरह से पश्चाताप करेंगे। और सर मैं सही बताऊं, मुझे तो आज ऐसा लग रहा है कि ये मान लो कहते हैं खुशी के आंसू कहते हैं, तो सर जो दुबे दबे पिसे शोषित वंचित लोग हैं, जो बेचारे पैसे के लिए बहुत भटक रहे हैं अदर अदर नेटवर्क marketing कंपनियों में, और सर वो जुड़ नहीं रहे हैं। हम लोग कह रहे हैं लेकिन वो लोग जुड़ नहीं रहे हैं। सर मुझे अंदर से यूं ही क्या बताऊं, ऐसी फीलिंग हो रही है कि भगवान ने क्या इनका, कैसे इनको दे दिया है डिसीजन, कैसा माइंड इनका कर दिया है, कैसा भटकाव कर दिया है। इनके पास अच्छी चीज आ गई और पूरी इंडिया में लोग समझा रहे हैं, बता रहे हैं, लेकिन अभी वो लोग इस चीज को अच्छे से नहीं ले रहे हैं, क्योंकि समय नजदीक है, दस दिन में, आठ दिन में, पांच दिन में, जो भी समय है उसमें फाउंडरशिप बंद होने वाली है। और वो लोग, उन लोगों को किसी तरीके से हम लोग ले आए तो बहुत ही जबरदस्त उनके, उनके साथ हम एक परोपकार सा काम कर देंगे। ये मान लो वो लोग आ गए, हमें जीवन भर याद रखेंगे। सर आज भी मेरी बात हुई थी दो जबरदस्त लीडरों से, तो मैंने उनसे यही चीज कही कि सर पूरे जीवन भर आप याद रखेंगे कि आपके पास कोई कॉल आई थी और वो उस कॉल के माध्यम से सर आज मीटिंग में हैं भी, सुन रहे हैं, बहुत जबरदस्त तरीके सीरियसली लिया है प्लान, आजकल में ज्वाइन हो जाएंगे दोनों तीनों साथी। तो सर बहुत ही जल्दी, जितनी जल्दी हो सके, मैं तो ये कहूंगा सर फाउंडरशिप बंद की तरफ है, बंद की तरफ है, बंद की तरफ है। तो सभी लोग अपने अपने साथियों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने प्यार वालों को, जितनों को इसमें इनिट टू मिनट का लाभ देना है उनको दिलवा दें। बाकी कभी भी बंद हो जाएगा और फाउंडरशिप यहाँ पर लाखों की घूस पच्चड़ में भी नहीं मिलेगा। ये इतनी बड़ी व्यवस्था के साथ ये सिस्टम आ रहा है, इतनी बड़ी व्यवस्था के साथ आ रहा है कि इसका नाम ही एक अनोखा है, ONPASSIVE। ऑन आप चालू है तब भी पैसा, पैसिव इनकम, एक्टिव इनकम।
दोनों तरीके की इनकम है। किसी दिन जिस दिन आप जुड़ेंगे उससे सिस्टम लाइव होने के एक साल बाद आप कहाँ होंगे आपको अंदाज़ा नहीं है। हमने तो लगा लिया अंदाज। सर, हम लोगों कहाँ होंगे ये हमें ही पता है, लेकिन उनको बताएँ हम तो बहुत ही सुपर है। तो सर प्लीज़ बस मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा यहीं पर अपनी वाणी को विराम करूँगा। सभी लोग जल्दी से जल्दी अपने रिश्तेदार प्यारपन वालों को दस पाँच दिन का जो समय उसमें लाएँ और फाउंडरशिप बनाएँ। धन्यवाद, thank you.
Thank you sir, thank you very much Jitendra ji.
Thank you sir, thank you Jitendra ji आपका, आपने भी बहुत अच्छी बात बोली सर, क्योंकि अब टाइम है जो बिल्कुल नज़दीक आ चुका है और जो फाउंडर मेंबरशिप है जो आज साथी इसका महत्व नहीं समझ पा रहे हैं, तो उस महत्व को वो कब समझेंगे वो उन पर ही निर्भर करता है। लेकिन जैसा कि हर साथी, हर सीनियर साथी
जब समझेंगे सर ये, सर जी सर जी जब समझेंगे सब एक लाख के एक आध लाख घूस की देने के लिए तैयार और होंगे वो तब समझेंगे।
जब बिल्कुल सर, बिल्कुल, वाकई में ये बात
कि दस हज़ार के दस हज़ार ये ले लो, एक लाख ले लो, लेकिन मुझे आप अपनी आईडी में कर लो, फलाने की में कर लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, तमाम क्वेश्चन करेंगे उस दिन समझेंगे ये लोग, अभी नहीं समझेंगे।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। चलिए थैंक यू सर आपका।
चले।
चलिए सर, और साथी कोई हैंड रेज यदि करना चाहता है तो वेलकम है, नहीं तो फिर हमारे सीनियर साथी है ओपी वर्मा जी, वेलकम है सर आपका। आज का जो प्रेजेंटेशन है अपने हरीश जी का वो कैसा रहा और आज की क्लोजिंग भी आप ही कर देना sir.
Thank you thank you Nain साहब। TEAM BEACON FIRE के मंच पर उपस्थित सभी साथियों को मैं ओपी वर्मा प्रणाम करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। तो प्रेजेंटेशन की तो सुभाष जी बोलने के लिए शब्द ही नहीं है कि अब डे पर डे जैसे हमारा टाइम नजदीक आता जा रहा है लॉन्चिंग का, उसी तरीके से HARISH SHARMA की भी मतलब इतनी ज्यादा, इतना ज्यादा निखार आ चुका है सर कि लाजवाब है। मैं तो ये कहता हूँ कि जो साथी किसी को फाउंडर बनाना चाहता है, सबसे पहले ये प्रेजेंटेशन जो why ONPASSIVE या HARISH सर की प्रेजेंटेशन है वो दे दो, उसके बाद आपको बोलने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कि भाई ये क्या है क्या नहीं है, क्योंकि इसके अंदर सब कुछ जो कहते हैं एक निचोड़ होता है वो सारा HARISH जी ने डाल दिया है। तो उसके बाद तो कंपनी के बारे में तो सुभाष सर को बोलने की जरूरत ही नहीं है कि ये क्या चीज है। बाकी सर किस्मत की बातें होती हैं, किस्मत के आगे कोई चल नहीं सकता। मैं अपनी एक बात बताता हूँ सुभाष सर कि छह महीने से किसी बंदे का मेरे पास फोन नंबर नहीं था और ना ही उस बंदे का कोई मेरे पास कांटेक्ट था कि मैं किस तरीके से उससे संपर्क करूँ, लेकिन मैं चाहता था कि उसकी आईडी क्रिएट करूँ।
जब ये बात मेरे दिमाग में आई सुभाष सर, अचानक उस बंदे का छह महीने के बाद मेरे पास फ़ोन आ गया।
अरे वाह, बहुत बढ़िया।
मैं दंग रह गया कि यार
इसे कहते हैं टेलीपैथी।
यस तो मैंने कहा, भाई साहब, मैं तेरी आईडी क्रिएट कर रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर पूछने की क्या ज़रूरत थी? मैं सिर्फ़ एक बार आपसे बात करना चाहता था। तो भाई साहब उसकी दो आईडी क्रिएट कर दी उसकी अपनी घरवाली की और उसकी। और देखो सर, परमात्मा ने उसको भेजा है और उसकी देखो लाइफ चेंज हो जाएगी उससे। तो ये चीज़ें हाँ जैसे हरीश सर आपने बताया है कि भाई किस बंदे को ये करनी चाहिए।
बिल्कुल। जी।
लगभग सभी को आपने बताया कि भाई सभी के लिए है।
जी।
लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि कुछ बंदों के लिए ये कंसेप्ट नहीं है। कौन? जो इसको एमएलएम समझते हैं, जो इसको ये समझते हैं कि ये एक इन्वेस्टमेंट कंपनी है, आज मैं दस हज़ार डालूँगा, मेरे को आरओआई पाँच परसेंट का वाणी स्टार्ट होगी, उनके लिए ये नहीं है।
हाँ बिल्कुल।
क्योंकि ये एक टेक्नोलॉजी है, ये एक टेक्नोलॉजी तैयार हो रही है, वो दो महीने में तैयार होगी, दो साल में होगी, दो दिन में तैयार होगी, हमें नहीं पता। हमने सिर्फ़ उसके अंदर एक हिस्सा डाला है, ये नहीं है कि हम उसके कोई हम डेवलप करने में कोई उसकी हेल्प कर रहे हैं, नहीं, हमें तो रेडीमेड ये तैयार मिलेगी, कब मिलेगी ये हमें हमें इसके ऊपर ऐसा नहीं करना चाहिए कि आज मैंने पैसे डाले हैं कल को मेरे को, क्योंकि जो हमारे बताने वाले हैं वो इस तरीके से पेश करते हैं कि भाई साहब आज दस हजार डाल लो, बस आप ये कल्पना करनी स्टार्ट कर दो कि मैं करोड़पति अरबापति बन चुका है। ये गलत है। पैसे का इसके अंदर कुछ नहीं है, एक टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर मालिक ने आपको एक मौका दिया है कि आप उसके अंदर एक मालिकाना हक लेके आओ, फाउंडर बनो। इन फ्यूचर परमात्मा आपको जो देगा उसकी हमें कल्पना भी नहीं है, वो कितना है, कैसा है, वो करोड़ है कि सौ रुपए है कि लाख है, हमें कुछ नहीं पता। लेकिन ये है कि भाई टेक्नोलॉजी अगर आप समझ जाओगे टेक्नोलॉजी क्या चीज है, क्योंकि ये कोई नई चीज नहीं है। गूगल, अमेज़न, फ्लिपकार्ट, ये सारी चीजें आप पहले से देखते आ रहे हैं, वो क्या है, उनके पास क्या है, आप उसका एक उसे उस तरह का एक पार्ट हो तो वही आपकी पोजीशन होनी है। अगर आप उसको कल्पना कर सकते हो, उस पर विश्वास कर सकते हो, उसके लिए आप समय और पेशेंस रख सकते हो, तो साथियों ये चीज आपके लिए। अगर आप ये चाहते हो कि भाई साहब मैंने आज ये शैम्पू खरीद लिया, कल को मेरे बाल इतने इतने बड़े हो जाएँगे, ऐसे हो जाएँगे, ऐसे, ये वो नहीं है। ये तो एक टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर परमात्मा ने आपको एक मालिक फाउंडर बनने का मौका दिया है। अगर आपके नसीब में है तो भाई साहब इसको ग्रहण कीजिए, अगर नहीं है तो फिर वेट कीजिए। टेक्नोलॉजी आपने यूज करनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल करूँगी। तो साथियों ये बहुत ही बड़ी चीज है, इसको एक धैर्य के साथ, एक विश्वास के साथ ग्रहण कीजिए और फ्यूचर आने वाली हमारी पीढ़ियाँ हमारे गुण गाएँगे कि भाई हमारे बुजुर्ग ने एक इतना बड़ा डिसीजन लिया था और वो इतना एडवांस था कि आने वाली चीज उसने उस वक्त चीज ले ली थी। तो वो आप अगर वो बनना चाहते हो साथियों तो ये नौ दस हजार रुपए को बड़ी बात नहीं है, इसका डिसीजन हमें लेना चाहिए, जरूर लेना चाहिए।
तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज अपने वेबिनार को क्लोजिंग की तरफ लेके जाते हैं और सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि जो TEAM BEACON FIRE का यूट्यूब के ऊपर चैनल है उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसको सब्सक्राइबर कीजिए और हमारा जो फेसबुक का हमारा पेज है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए ताकि हमारा हौसला और बढ़े और और ज़्यादा मेहनत से और ज़्यादा हिम्मत लेके हम अपना इस एजुकेशन प्रोग्राम को जारी रखें। तो सभी साथियों को सर अनम्यूट का ऑप्शन दीजिए, फिर हम क्लोजिंग की तरफ बढ़ते हैं।
जी।
तो साथियों हम क्लोजिंग करते हैं। We are so in it to win it.
We are so in it to win it.
We are so in it to win it.
हमें गर्व है कि हम ONPASSIVE करते हैं।
गर्व से कहते हैं हम करते हैं।
है, अब उसको ज्यादा क्या बोलेंगे कि लेकिन हाँ तबीयत धीरे से ठीक हो जाए, जो भी मामला है, है ना।
पैसे भी निकाल लेंगे और मोबाइल भी निकाल
मैं गर्व से कहता हूँ हम ONPASSIVE करते हैं।
करते हैं, हम ONPASSIVE करते हैं। We are in it to
Yes, yes. Thank you, thank you very much all of you my dear friends.
Thank you sir, thank you sir.
Thank you sir. आपका प्रेजेंटेशन नंबर वन। हाँ।
Thank you, thank you, thank you very much.
Sir.